वेल्कम फ्रेंड्स चेप्टर नुम्र 7 दोस्तों अभी तक हमने दो वीडियो कॉंटेट किये फर्स्ट वीडियो है वह है फ्रेक्शन क्या होता है और 7.7.1 का पेशियर नुम्र 1 और 2 फर्स्ट वीडियो में हमने कवर किया था कि 7.1 एक्सराइज नुम्र का पेशियर नुम्र 3 से लेके पेशियर नुम्र 11 तक सारा सौल किये थे उसमें दो पेशियर में आपको हमवर्क में दिये थे वह आपने कम्प्रिट कर लिये होंगे अब आता है 7 एक्सराइज नुम्र 7.2 लेकिक उससे पहले कुछ चीज हमको मुझसी लेक्स करवाँगा हुची लों दो पिम्रीट कर वाँँगा। कि आपको कि देख़ेंस जैसे भाईने बताया अब आते हैं लाइक फ्रेक्शिंक ख्कार सेम होते हैं उसमें लाइक अंडिकल या थे पहलेके कई तो आप इदर देख सकते हैं कि यह जितने भी fractions है उसमें denominator same है इसलिए हम उसको क्या कहते है? Like fractions ऐसे ही 2 upon 3, 4 upon 3, 7 upon 3, etc. ठीकर अब आता है unlike fractions Unlike fractions क्या होते है? Having different denominator Denomator different है उसे हम unlike fractions कहते हैं For example, 1 upon 8, 2 upon 7, 3 upon 5, etc. आप इदर देख सकते हैं कि यह जितने भी fractions है उसमें denominator different है इसलिए हम उसको unlike fractions कहते हैं अब आता है second part Second part क्या होते है? Proper fraction, improper fraction of mixed fraction का Proper fraction क्या होता है? Numerator denominator से छोटा होता है उसे हम proper fraction कहते हैं For example, 1 upon 3, 4 upon 9, 6 upon 11, etc. तो आप इदर देख सकते हैं कि 3 जो है वो denominator है और 1 जो है वो numerator है तो इदर 1 तरी से छोटा है इसलिए हम उसको proper fraction कहते हैं अब आता है improper fraction Improper fraction क्या होता है? Denomator numerator से छोटा है उसे हम improper fraction कहते हैं For example, 11 upon 9, 4 upon 2, 9 upon 4, etc. तो आप इदर देख सकते हैं कि यह जितने भी fractions है उसमें denominator numerator से छोटे हैं इसलिए हम उसको improper fraction कहते हैं जैसे कि 11 upon 9 है उसमें 11, 9 से बढ़ा है इसलिए हम उसको improper fraction कहते हैं यह numerator denominator से बढ़ा है अब वाते हैं मिक्स fraction का पार्ट मिक्स fraction क्यों होता है Whole number plus fraction जो होता है उसे हम मिक्स fraction कहते हैं For example, 5 जो है वो whole number है और 7 upon 2 fraction है ऐसे ही 4 जो है वो whole number है और 9 upon 3 fraction है वैसे ही, etc. Thank you Okay friends, मेरी बेन ने आपको समझाया कि light fraction क्या होता है unlike fraction, mixed fraction, proper fraction, improper fraction यह सब क्या होता है अभी हम देखेंगे कि mixed fraction को improper fraction में और improper fraction को mixed fraction में convert कैसे करते हैं Exercise 7.2 हम next video में देखेंगे क्योंकि यह वीडियो थोड़ा लंबा बन जाएगा तो इस वीडियो में हम सिर्फ यही देखेंगे कि improper fraction को mixed fraction में और mixed fraction को improper fraction में convert कैसे करेंगे और यह तरीक ही आपको exercise number 7.2 में बहुत use होगी तो यह कुछ steps लिखे है mixed fraction को improper fraction में convert कैसे करता है तो यह हमारा mixed fraction है 2 1 by 3 इसमें 2 whole number है तो उसको क्या बोलेंगे double U क्या double U whole का double U यह one numerator है इसको क्या बोलेंगे N और 3 है denominator तो इसको बोलेंगे D और हमारे पास इक ट्रीक है उससे mixed fraction को हम improper fraction में convert करेंगे तो कैसे D into W plus N upon D यही ट्रीक है तो यह formula इदर apply करते है D कौन सा है 3 इदर 3 लिखते है इन्टु डबल U तो डबल U कोज है 2 इन्टु 2 multi plus N तो addition करेंगे हम N क्या है 1 ठीके और नीचे denominator पे क्या है D फिर से D तो D क्या है 3 तो हमारा answer क्या है 3 into 2 equal to 6 simple solve गर 3 into 2 equal to 6 6 plus यह क्या है 1 अब 1 नीचे क्या हा था 1 equal to 7 इदर 7 upon नीचे 3 तो यह हमारा आगया improper fraction तो यह हमने कर दिया mixed fraction को improper fraction में convert कर दिया तो फिर से आपको समझा रहता हूं यह formula आपको apply करनी है D into W plus N upon D ठीके अब D क्या है denominator numerator M क्या है numerator और W क्या है whole number मतलब 2 तो इदर हमने apply किया D equal to 3 then W equal to 2 3 into 2 plus N equal to 1 इदर 1 लिखा और denominator में D तो D 6 अब इसको simply solve किया 3 into D equal to 6 plus 1 plus 1 और इदर 3 मतलब 6 plus 1 equal to 7 और denominator में 3 तो यह हो गया हमारा mixed fraction to improper fraction अब इसके ज्यादा question हम exercise में solve करेंगे अब उसके बाद क्या है improper fraction to mixed मतलब improper fraction को mixed fraction में कैसे convert करते है तो इसकी simple solution है कि division करना है किसका division करना है मैं आगे example में बताता हूँ तो division में हमें करना है पहले इदर लिख दो इसे box में बना लिया अब ये x है x क्या है ये 13 को हम बो लेंगे x और ये 3 को हम बो लेंगे d तो पहले x को इदर लिख लाए ये x क्या थर्टिंग क्या है 13 अब ये denominator 3 है तो हम इदर लिखेंगे अब इसको solve करना है division तो आपको आता होगा तो इसको solve कैसे करेंगे, 3 foods are 12, equal to, इधर क्या गया, 1, 13 में से 12 जाएंगे तो आएगा, answer, 1, ठीक है, अब उसको mixed fraction में convert करना है, तो mixed fraction कहता है, इधर whole number होता है, इधर numerator होता है, इधर denominator, तो हमें इस formula की मदद से इसको इधर apply करना है, कैसे करेंगे, तो पहले whole number लिखने है, whole number w, तो डबल इधर कहां लिखा हो, इधर w लिखा हुआ है, तो इधर ये हो गया हमारा w, मतलब जो उपर है, उसको हम गोलेंगे w, इधर 4 है, इसके बाद n किदर है, इधर है, तो इसको n 1 इधर से उठा के numerator में लख लिया, और denominator में क् 3 उठा के, हमने लिख लिया, denominator में, तो 4, 1 upon 3 हमारा क्या है, answer, तो फिर से आपको एक बाद समझा लेता हूँ, improper fraction to mixed fraction, तो कैसे करेंगे, तो पहले जो भी हमको value दिया, उसका division करना है, कैसे, कि जो numerator है, वो box के अंदर आएगा, और denominator है, वो box के बाहर आएगा, उसके बाद इ division कर दिया, कि 3, 4 जा, 12, तो answer इधर आगया, 1, इधर 4, अब हमें, इस से compare करना है, इसको, mixed fraction में, कर लट करने के लिए, mix fraction कैसा होता है, whole number, numerator upon denominator, तो whole number कौन सा है, w या 4 है, ठीक है, तो इधर 4 रख दिया, then numerator n कौन सा है, नीचे है, तो नीचे से अपने उठा लिया, n equal to 1, औ और, डिवा, मतलब, denominator कौन सा है, D, तो वो इधर है, इधर समने रिठा लिया, 3, तो यह हमारा हो गया, improper fraction to mixed fraction, अब next वीडियो में, मैं आपको cover कराऊंगा, exercise number 7.2, पूरी exercise में, यह mixed fraction to improper fraction, improper to mixed fraction, light fraction, unlike fraction, सारे concept आएंगे, ताब इसको, एक बार ठीक से पढ़ लिजेगा, और next वीडियो में, मैं आपको, स्वाली exercise number 7.2, complete करवांगा, thank you,